नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bharat Yojna पे। आज हम बात करने वाले हैं iocl recruitment 2024 के बारे में। indian oil कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से यहाँ vacancy निकाला गया है। तो आप यहाँ कब से कब तक अप्लाई कर पाइएगा, टोटल vacancy यहाँ कितना रखा गया है, qualification क्या क्या मांगा गया है, वो सब हम एक एक करके आपको यहाँ पे बताएंगे। यह है इसका official notification Indian oil corporation. यहाँ से आप डेट देख सकते हैं। यह फॉर्म जो है आपका 12 जनवरी 2024 से स्टार्ट हो चुका है और last date जो है 1 फरवरी 2024 तक रहेगा। तो अगर आप यहाँ एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए तो जल्द से जल्द जाके ज़रूर अप्लाई कीजिए। यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको बताया गया है 473 रखा गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं apprentice in technical and non technical trades के लिए निकाला गया है। 5 रीजन में है, eastern region pipeline, northern region pipeline, south eastern region pipeline, south region pipeline और वेस्टर्न रीजन पाइपलाइन के लिए निकाला गया है। तो यहाँ टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है रीजन वाइज और यहाँ पे स्टेट वाइज भी बताया गया। वेस्ट बंगाल के अंदर आप यहाँ देख सकते हैं mechanical, electrical, T N I, human resource, account and finance, data entry operator के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे वेस्ट बंगाल के अंदर टोटल जो है 44 वैकेंसीज और यहाँ कैटेगरी वाइज में बांट दिया गया है। एससी के लिए 8, एसटी के लिए 1, ओबीसी के लिए 8, ईडब्ल्यूएस के लिए 3, जनरल के लिए 24 रखा गया है। बिहार के अंदर यहाँ 36 vacancy है, असम के अंदर 28 है, हरियाणा के लिए टोटल 43, पंजाब के लिए 12, दिल्ली के लिए यहाँ पे 23, यूपी के लिए 27 रखा गया है। तो वो आप एक एक करके यहाँ से चेक कर सकते हैं। और टोटल नंबर ऑफ vacancy जो है 473 है। qualification जो है यहाँ पे टेक्नीशियन अप्रेंटिस मैकेनिकल के लिए अप्लाई करते हैं तो 3 इयर्स का आपको डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए, या फिर आप आईटीआई कंप्लीट करने के बाद लेटरल एंट्री लेके डिप्लोमा किए हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप मैकेनिकल इंजीनियर या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग का पढ़ाई किए हैं तो। टेक्नीशियन अप्रेंटिस इलेक्ट्रिकल के लिए भी आपको 3 इयर्स डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर या फिर इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर से। Technician apprentice telecommunication and instrumentation के लिए अप्लाई करते हैं तो 3 इयर्स का डिप्लोमा किया हुआ होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग या फिर electronics and telecommunication engineering. Trade apprentice assistant human resource के लिए अप्लाई करते हैं तो full time bachelor degree complete किया हुआ होना चाहिए। ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंटेंट के लिए अप्लाई करते हैं तो full time bachelor degree in commerce में किया हुआ होना चाहिए। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई करते हैं तो ट्वेल्थ पास मांगा गया minimum. Domestic data entry operator skill certificate holder के लिए मिनिमम ट्वेल्थ पास मांगा गया है। डाटा एंट्री ऑपरेटर का आपका ट्रेनिंग होना चाहिए लेस देन 1 ईयर का। age क्राइटेरिया जो है मिनिमम कम से कम आपका 18 साल होना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे 24 रखा गया है। ड्यूरिंग अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का बताया गया टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करते हैं तो 12 मंथ का रहेगा। ट्रेड अप्रेंटिस के लिए करते हैं तो 12 month, data entry operator and domestic data entry operator के लिए भी 12 महीना का रहेगा। सिलेक्शन मेथोलॉजी जो है आपका यहाँ पे रिटन टेस्ट लिया जाएगा, एमसीक्यू रहेगा।
सौ क्वेश्चन रहेगा, सौ मार्क्स का रहेगा, हर एक क्वेश्चन एक एक मार्क्स का। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं रखा गया है। फॉर टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए आपका यहाँ पे सौ मार्क्स का रहेगा, जिसमें आपका सेवेंटी फाइव मार्क्स जो है डिप्लोमा लेवल का पूछा जाएगा और पच्चीस क्वेश्चन जो है general aptitude, reasoning, general English, numerical aptitude, general knowledge से पूछा जाएगा। ट्रेड अप्रेंटिस के लिए आपका सौ में से आपका पचहत्तर क्वेश्चन जो है जनरल अकाउंट, कॉमर्स, फाइनेंस से पूछा जाएगा। पच्चीस question general aptitude, reasoning, English से पूछा जाएगा। फॉर ट्रेड अप्रेंटिस के लिए hundred objective type question shall be general aptitude, reasoning, English से पूछा जाएगा। दो घंटा का आपको टाइम मिलेगा। तो अगर आप एप्लीकेबल होंगे यहाँ अप्लाई करने के लिए तो जल्द से जल्द जाके ज़रूर अप्लाई कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो या इससे इन्फॉर्मेशन मिला हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।